नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Viplav Stocks में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Pidilite Industries Ltd के बारे में। जबरदस्त Stock है, पैसा बना के दे सकता है, बहुत ही अच्छा Stock है। चार्ट पैटर्न में मैं आपको दिखाऊंगा कितना अच्छा Stock है। चार्ट पैटर्न भी बहुत ही अच्छा, बहुत जबरदस्त चार्ट पैटर्न है इस Stock का। तो आप अगर इस Stock में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो या फिर आप इस Stock के बारे में जानकारी चाहते हो तो वीडियो को पूरा देखेगा। इस वीडियो में मैं इस Stock के बारे में लगभग पूरी जानकारी देने की कोशिश किया हूँ। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके Valuation की। तो Valuation में सबसे पहले मार्केट कैपिटलाइजेशन, मार्केट कैप देखते हैं। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन बयासी हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। मार्केट लॉट हर Stock की तरह एक है। पीई की बात करते हैं, Stock का पी बानवे दशमलव सत्तानवे का Stock का पी है और इंडस्ट्री पी चौवन दशमलव छिहत्तर का इंडस्ट्री पी है। तो Stock का पी इंडस्ट्री पी से हाई है यानी ज़्यादा है, तो ये नेगेटिव पॉइंट माना जाएगा। किसी भी Stock का पी अगर उसके इंडस्ट्री पी से हाई यानी ज़्यादा होता है तो नेगेटिव माना जाता है। अगर Stock का पी इंडस्ट्री पी से लो यानी कम होता है तो पॉजिटिव माना जाता है। तो इस Stock के लिए नेगेटिव पॉइंट कि Stock का पी इंडस्ट्री पी से काफ़ी ज़्यादा हाई है। बुक वैल्यू सत्तासी दशमलव पैंसठ का बुक वैल्यू है। ईपीएस सत्रह दशमलव तैंतालीस का ईपीएस है। Dividend परसेंटेज सेवन हंड्रेड सात सौ परसेंट का Dividend परसेंटेज है। सौ परसेंट उससे ज़्यादा का Dividend परसेंट अच्छा माना जाता है। सौ परसेंट से कहीं ज़्यादा Dividend परसेंटेज काफ़ी अच्छी बात है। पीसी इक्यासी दशमलव तैंतालीस का पीसी है। Price to book ratio है, प्राइस बुक अट्ठारह दशमलव अड़तालीस का प्राइस टू बुक रेशियो है। Dividend यील्ड परसेंटेज जीरो दशमलव तैंतालीस का Dividend यील्ड परसेंटेज है। Dividend यील्ड परसेंटेज एक परसेंट उससे ज़्यादा का अच्छा माना जाता है, लेकिन एक परसेंट से काफ़ी कम है। Dividend यील्ड परसेंटेज को ठीक ठाक मान के चला जा सकता है, क्योंकि Dividend परसेंटेज और Dividend यील्ड परसेंटेज से Stock प्राइस के ऊपर उतना ज़्यादा असर नहीं होता है। तो Dividend यील्ड परसेंट को ठीक ठाक मान के चला जा सकता है। फेस वैल्यू एक का फेस वैल्यू और डिलीवरल परसेंटेज तिरपन दशमलव इकसठ का डिलीवरल परसेंटेज है। डिलीवरल परसेंटेज बीस परसेंट उससे ज़्यादा का अच्छा माना जाता है, तो बीस परसेंट से कहीं ज़्यादा डिलीवरल परसेंटेज तो काफ़ी अच्छी बात है Stock के लिए। तो ओवरऑल Valuation देखा जाए तो Valuation को अच्छा ही माना जाएगा। यहाँ पे एक ही नेगेटिव पॉइंट है कि Stock का पी इंडस्ट्री पी से काफ़ी ज़्यादा हाई है। इसके अलावा आप देख सकते हो Dividend परसेंटेज अच्छा है, Dividend यील्ड परसेंटेज ठीक ठाक है, डिलीवरल परसेंटेज भी अच्छा है। तो ओवरऑल Valuation को अच्छा ही माना जाएगा। इसका चले चलते हैं इसके Shareholding Pattern की ओर। तो Shareholding Pattern में सितंबर 2020 और जून 2020 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे प्रमोटर्स की। तो प्रमोटर्स जून 2020 में सत्तर दशमलव उन्नीस परसेंट शेयर प्रमोटर्स के पास थे, वही सितंबर 2020 में सेम ही सत्तर दशमलव उन्नीस परसेंट शेयर प्रमोटर्स के पास है। तो फिर यहाँ majority of share holder promoters होते हैं, प्रमोटर्स का सबसे ज़्यादा शेयर है। इसके बाद बात करते हैं प्लेसर की। प्लेसर वो होते हैं जो प्रमोटर अपने शेयर गिरवी रखते हैं, उसको प्लेसर कहा जाता है। तो प्लेसर आप देख सकते हो जून 2020 में जीरो था, वहीं सितंबर 2020 में भी जीरो है, यानी किसी भी प्रमोटर से अपना एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा तो पॉजिटिव पॉइंट है। क्योंकि किसी भी Stock के Shareholding Pattern में प्लेसर और नेगेटिव माना जाता है, तो इस Stock का एक भी प्लेसर नहीं है, तो ये पॉजिटिव पॉइंट माना जाएगा Stock के लिए।
इसके बाद बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर की, जो कि एफ I I यानी फॉरेन इन्वेस्टर, किसी भी Stock के लिए इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माना जाता है। तो इनकी जो होल्डिंग है जून 2020 में ग्यारह दशमलव सत्रह परसेंट शेयर फॉरेन इन्वेस्टर के पास थे, वहीं सितंबर 2020 में दस दशमलव नौ परसेंट शेयर फॉरेन इन्वेस्टर के पास है। बात करते हैं टोटल डी I की, तो टोटल डी I जून 2020 में नौ दशमलव सतहत्तर परसेंट शेयर टोटल डी I था, वहीं सितंबर 2020 में दस दशमलव सत्रह परसेंट शेयर टोटल डी I है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की बात करें तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जून 2020 में जीरो दशमलव एक परसेंट शेयर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास थे, वहीं सितंबर 2020 में जीरो दशमलव जीरो आठ परसेंट शेयर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास है। इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन की बात करें तो इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन जून 2020 में तीन दशमलव तिहत्तर परसेंट शेयर इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के पास थे, वहीं सितंबर 2020 में तीन दशमलव नौ परसेंट शेयर इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के पास है। बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर की, जो कि एम एफ यानी म्यूचुअल फंड कंपनीज, ये भी किसी भी Stock के लिए इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माने जाते हैं और किसी भी Stock में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उस Stock के बारे में अच्छे से रिसर्च और एनालिसिस जरूर करते हैं। तो इनकी जो होल्डिंग है जून 2020 में तीन दशमलव छियासी percent share mutual fund companies के पास थे, वही सितंबर 2020 में चार दशमलव तैंतीस percent share mutual fund companies के पास है। अदर डी I S की बात करें तो अदर डी I S जून 2020 में दो दशमलव जीरो आठ परसेंट शेयर अदर डी I S था, वहीं सितंबर 2020 में एक दशमलव पिचासी परसेंट शेयर अदर डी I S है। इसमें अदर्स की होल्डिंग देखते हैं तो अदर्स की होल्डिंग जून 2020 में आठ दशमलव सत्तासी परसेंट शेयर अदर्स के पास थे, वहीं सितंबर 2020 में आठ दशमलव पिचहत्तर परसेंट शेयर अदर्स के पास है। तो ये पूरा Shareholding Pattern है। तो ओवरऑल Shareholding Pattern देखा जाए काफ़ी स्ट्रॉन्ग और बहुत ही अच्छा Shareholding Pattern है। यहाँ पे आप देख सकते हो majority of share holder promoters है, यानी प्रमोटर्स का सबसे ज़्यादा शेयर्स है। इसके अलावा प्लेसर नहीं है, प्लेसर जीरो, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। प्रमोटर्स ने एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा है। और जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माना जाता है म्यूचुअल फंड कंपनीज और फॉरेन इन्वेस्टर, इन दोनों ने इस Stock में इन्वेस्टमेंट किया है, तो ये भी इस Stock के लिए पॉजिटिव पॉइंट बनता है। तो बहुत ही अच्छा Shareholding Pattern आप देख सकते हो ये। इसके बाद चले चलते हैं इसके लास्ट थ्री क्वार्टर का जो रिजल्ट था, रिजल्ट मैं आप लोग दिखा देता हूँ। तो लास्ट थ्री क्वार्टर के रिजल्ट में सितंबर 2020, जून 2020 और मार्च 2020 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे सेल्स की, तो सेल्स मार्च 2020 में एक हज़ार पाँच सौ चवालीस करोड़ का सेल्स था, वही जून 2020 में सात सौ आठ सौ सतहत्तर करोड़ का सेल्स था। तो जून में काफ़ी ज़्यादा सेल्स डिक्रीज हुआ है, मार्च से काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हुआ जून के क्वार्टर में सेल्स। आपको पता ही है कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस की वजह से जून के क्वार्टर का रिजल्ट लगभग हर कंपनी का खराब गया, तो इस कंपनी के ऊपर भी इफेक्ट पड़ा है। जून के क्वार्टर का रिजल्ट इस कंपनी का भी खराब गया, आप देख सकते हो सेल्स काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हुआ है मार्च के कंपेरिजन में। और सितंबर 2020 का जो सेल्स रहा एक हज़ार आठ सौ अस्सी करोड़ का रहा है, तो आप देख सकते हो जून से तो इंक्रीज हुआ है और मार्च से भी इंक्रीज हुआ, तो काफ़ी अच्छी बात है कि लास्ट क्वार्टर का सेल्स कंपनी का काफ़ी अच्छा गया, बहुत अच्छी बात है, लास्ट क्वार्टर में बहुत अच्छा सेल्स रहा है कंपनी का। बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट मार्च 2020 में एक सौ छप्पन करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वो जून 2020 में 15 करोड़ का नेट प्रॉफिट था।
जैसे आप देख सकते हो जून में सेल्स काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हुआ था, नेट प्रॉफिट भी मार्च के कंपेरिजन में जून में काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हुआ है, यानी इस कंपनी का रिजल्ट भी जून के क्वार्टर का खराब गया कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस की वजह से। और सितंबर 2020 का जो नेट प्रॉफिट रहा 355 करोड़ का रहा है। तो आप देख सकते हो जून से तो इंक्रीज हुआ ही है और मार्च से भी इंक्रीज हुआ, जैसे कि सेल्स हुआ था। यानी इस लास्ट क्वार्टर का जो कंपनी का रिजल्ट रहा काफ़ी अच्छा, बहुत अच्छा रिजल्ट रहा, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट रहा, सेल्स रहा है लास्ट यानी सितंबर के क्वार्टर का, तो काफ़ी अच्छी बात है। इसका चले चलता है इसके Balance Sheet के ऊपर। तो Balance Sheet में मार्च 2020 और मार्च 2019 का डाटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे टोटल शेयर कैपिटल की। तो टोटल शेयर कैपिटल मार्च 2019 में पचास दशमलव अस्सी करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल था, वही मार्च 2020 में पचास दशमलव इक्यासी करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल है। बात करते हैं नेटवर्थ की, तो नेटवर्थ मार्च 2019 में चार हज़ार एक सौ छियासी दशमलव बहत्तर करोड़ का नेटवर्थ था, वही मार्च 2020 में चार हज़ार चार सौ चौंसठ दशमलव बयासी करोड़ का नेटवर्थ है। टोटल डेब्ट देखते हैं नहीं कंपनी को और कर्जा कितना है, तो टोटल डेब्ट मार्च 2019 में जीरो दशमलव जीरो जीरो ने कोई कर्जा नहीं था और मार्च 2020 में भी जीरो दशमलव जीरो जीरो है, यानी कंपनी के ऊपर कोई कर्जा नहीं है, कंपनी बिल्कुल डेब्ट फ्री है, कंपनी को और कोई कर्जा नहीं, कंपनी को किसी को अपना कर्जा नहीं देना है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि डेब्ट फ्री कंपनी और अच्छे से ग्रोथ कर पाती है कंपेरिजन ऑफ डेब्ट कंपनी। जिस कंपनी को और कर्जा रहता है उस कंपनी से अच्छा डेब्ट फ्री कंपनी का ग्रोथ करती है। तो काफ़ी अच्छी बात है कि कंपनी को और कोई कर्जा नहीं, कंपनी बिल्कुल डेब्ट फ्री कंपनी है। तो बहुत ही अच्छी Stock, अच्छा Stock है। इसका चले चलते हैं इसके चार्ट के ऊपर। तो चार्ट में आपको बताना चाहूँगा कि आज 16 दिसंबर है और अभी भी मार्केट ओपन हुआ है, वेडनेसडे यानी बुधवार है। तो अभी आप देख सकते हो नौ बज के इक्कीस मिनट पे Stock एक हज़ार छः सौ उनतीस रुपये पैंतालीस पैसे पे ट्रेड कर रहा था। अभी देख सकते हो लाइव डेटा आ गया, नौ बज के इकतीस मिनट का डेटा आ गया। अभी ये Stock एक हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है, चौदह रुपये पचपन पैसे ऊपर है, जीरो दशमलव नब्बे परसेंट की तेजी है। बात करेंगे पिछले पाँच दिन का परफॉर्मेंस की, तो पिछले पाँच दिन में पॉजिटिव रिटर्न रहा है। पिछले पाँच दिन का zero point five three percent का पॉजिटिव रिटर्न दिया, यानी जीरो दशमलव तिरपन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न पिछले पाँच दिन में दिया। आठ रुपये साठ पैसे पिछले पाँच दिन में Stock ऊपर गया। पिछले छह महीने की बात करें तो पॉजिटिव रिटर्न ही है और जो रिटर्न है वो four point six eight percent का यानी चार दशमलव अड़सठ परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न पिछले छः एक महीने में दिया है। और तिहत्तर रुपये पाँच पैसे पिछले एक महीने में Stock ऊपर गया। पिछले छः महीने की बात करें तो पिछले छः महीने का भी पॉजिटिव रिटर्न है, fourteen point two six percent का पॉजिटिव रिटर्न है, यानी चौदह दशमलव छब्बीस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न पिछले छः महीने में दिया। दो सौ चार रुपये पाँच पैसे पिछले छः महीने में Stock ऊपर गया। ईयर टिल डेट की बात करने एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर अब तक की तो sixteen point three zero percent का पॉजिटिव रिटर्न है, यानी सोलह दशमलव तीस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है ईयर टिल डेट में। दो सौ उनतीस रुपये पाँच पैसे ईयर टिल डेट में Stock ऊपर गया है एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर अब तक। आपका तो जो रिटर्न दिख रहा है सोलह दशमलव तीस परसेंट का रिटर्न ईयर टिल डेट में थोड़ा सा कम है, थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए था। लगभग ईयर टिल डेट आपको बता दूं लगभग एक साल होने जा रहा है। एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर आप देख सकते हो आज है सोलह दिसंबर, तो लगभग एक साल होने जा रहा है, तो अच्छा, उतना अच्छा रिटर्न नहीं माना जाएगा, थोड़ा और होता तो ज़बरदस्त रिटर्न माना जाता।
पिछले एक साल की बात करते हैं, पिछले एक साल में 24.31% का पॉजिटिव रिटर्न है, यानी 24.31% का पॉजिटिव रिटर्न पिछले एक साल में दिया। तीन सौ उन्नीस रुपये पचहत्तर पैसे पिछले एक साल में Stock ऊपर गया। पिछले पाँच साल की बात करें तो पाँच साल का भी बहुत अच्छा रिटर्न है। आप देख सकते हो पाँच साल का देख सकते हो two zero two point seven five percent का पॉजिटिव रिटर्न है, यानी दो सौ दो दशमलव पचहत्तर परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न पिछले पाँच साल में दिया, तो काफ़ी ज़बरदस्त बहुत अच्छा रिटर्न है। एक हज़ार चौरानवे रुपये पचानवे पैसे इन पाँच सालों में Stock ऊपर गया। मैक्सिमम चार्ट की बात करें, लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म में भी बहुत ही अच्छा रिटर्न है, आप देख सकते हो। और मल्टी वगैरह धमाकेदार रिटर्न है। उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार बीस तक का डेटा लगभग इक्कीस साल होते तो इक्कीस साल में छब्बीस हज़ार तेईस दशमलव अस्सी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न, बहुत ही अच्छा धमाकेदार रिटर्न है। Multibagger Return है, twenty six thousand twenty three point eight zero percent का पॉजिटिव रिटर्न है, बहुत ही अच्छा और जबरदस्त रिटर्न है, Multibagger Return है। और एक हज़ार छः सौ उनतीस रुपये नौ पैसे Stock इन इक्कीस सालों में ऊपर गया, तो काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न दिया और आने वाले टाइम में भी अच्छा रिटर्न दे सकता है Stock. अब देखते हैं इसका चार्ट पैटर्न। तो चार्ट पैटर्न देख के ही दिल खुश हो जाता है। आप देख सकते हो एक ही ट्रेंड में ऊपर जाता हुआ Stock है, ऐसा नहीं है कि बीच बीच में गैप है कि ऊपर गया फिर नीचे या फिर ऊपर गया फिर नीचे है, वॉलेटाइल है, ऐसा नहीं है। आप देख सकते हो एक ही ट्रेंड में Stock ऊपर जाता हुआ। इस तरीके के Stock में इन्वेस्टमेंट करना सेफ माना जाता है और अच्छा माना जाता है कि हाँ इस तरीके के Stock से आपको अच्छा रिटर्न मिल सकता है, क्योंकि जो Stock एक ही ट्रेंड में ऊपर जाता है उनके गिरने की संभावना बहुत ही कम होती है, और जो एकदम ऊपर जाता है फिर नीचे आता है फिर ऊपर जाता है, इस तरीके के Stock में इन्वेस्टमेंट करना थोड़ा रिस्की माना जाता है। तो देख लीजिए, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा रिटर्न मिल सकता है। मेरा काम है इन्फॉर्मेशन देना, आपका काम है डिसीजन लेना कि इन्वेस्टमेंट करना है इग्नोर करना है। लास्ट में चलिए चलता है एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट पे, बाकी जानकारी वहाँ पर देता हूँ मैं आप लोगों को। तो आपको तो यहाँ का जो डेटा है नौ बजकर अट्ठारह मिनट का डेटा है, इसको मैं थोड़ा अपडेट कर लेता हूँ, थोड़ा सा लेटेस्ट डेटा आ जाए। अभी नौ बजकर चौंतीस मिनट हो रहे हैं, लेकिन डेटा आप देख सकते हो जो अपडेट हुआ है वो नौ बजकर तैंतीस मिनट पैंतालीस सेकंड का डेटा है, सोलह दिसंबर आप देख सकते हो। नौ बज के तैंतीस मिनट पैंतालीस सेकंड पे Stock एक हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये पे ट्रेड कर रहा था। प्रीवियस क्लोज होता है Stock का एक हज़ार छः सौ बीस रुपये पैंतालीस पैसे का था। आज ओपन जो है एक हज़ार छः सौ छब्बीस रुपये पे हुआ और आज का हाई जो लगा एक हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये पचासी पैसे का लगा है अभी तक, और लो जो लगा एक हज़ार छः सौ तेईस रुपये तीस पैसे का लगा। क्लोज एडजस्ट प्राइस है नहीं क्योंकि मार्केट ओपन है। और आपको हाई और लो प्राइस जो दिख रहा है इसमें चेंजेस होने की पूरी पॉसिबिलिटीज है, क्योंकि पूरे दिन का ट्रेडिंग अभी बचा हुआ है, अभी भी मार्केट ओपन है, तो इसमें चेंजेस होने की पूरी पॉसिबिलिटीज है। बात करते हैं fifty two week high fifty two week low की, तो ग्रीन कलर में आपको फिफ्टी टू वीक हाई दिख रहा होगा जो कि एक हज़ार सात सौ नौ रुपये नब्बे पैसे का, जो कि ग्यारह मार्च दो हज़ार बीस को लगा था। फिफ्टी टू वीक लो देखे तो एक हज़ार एक सौ पिचासी रुपये पचपन पैसे का, जो कि पच्चीस मार्च दो हज़ार बीस को लगा था। बात करते हैं सिक्योरिटी Delivery पोजीशन की, तो पंद्रह दिसंबर का चार बजे तक का नहीं, कल का चार बजे तक का डेटा अवेलेबल है। आज भी मार्केट ओपन है, एक घंटा नहीं हुआ इसलिए कल का डेटा। तो कल इस Stock में टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुआ आप देख सकते हो four lakh twenty two thousand eight hundred thirty six quantity की ट्रेडिंग हुई है, यानी चार लाख बाईस हज़ार आठ सौ छत्तीस क्वांटिटी की ट्रेडिंग हुई है।
इसमें deliver deliverable quantity two lakh eighteen thousand three hundred fifty nine quantity delivery यानी दो लाख अट्ठारह हज़ार तीन सौ उनसठ क्वान्टिटी की डिलीवरी हुई है। और percentage of deliverable quantity fifty one point six four यानी इक्यावन दशमलव चौंसठ परसेंट की डिलीवरी काफ़ी अच्छा ज़बरदस्त डिलीवरी मानी जाएगी। ट्वेंटी परसेंट उससे ज़्यादा की डिलीवरी अच्छी मानी जाती है, तो उससे कहीं ज़्यादा डिलीवरी तो काफ़ी अच्छी बात है Stock के लिए। इसके बाद बात करते हैं इसने जो Dividend दिया वो कब दिया, कितना दिया, ये भी मैं आप लोग बता देता हूँ। तो आप देख सकते हो इसने जो Dividend दिया वो तेरह मार्च दो हज़ार बीस को दिया है सात रुपये पर शेयर का, और उनतीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को छः रुपये पचास पैसे पर शेयर Dividend दिया था। इक्कीस अगस्त दो हज़ार अट्ठारह को छः रुपये पर शेयर Dividend दिया था। नौ फरवरी दो हज़ार अट्ठारह को बाई बैक किया था। तो ये थे इसने जो लास्ट तीन Dividend दिया था वो कब दिया था, कितना दिया था बता चुका हूँ, और एक बार जो बाई बैक किया था वो भी कब किया था बता चुका हूँ। और इस Stock के बारे में जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने आप लोगों को दे दी। लास्ट में डिसीजन आपको लेना है कि आपको Stock में इन्वेस्टमेंट करना है या Stock को इग्नोर करना है।